नमस्कार दोस्तों आप देखने टेक्निकल सागर यूट्यूब चैनल मेरा नाम है अभीशेख सागर और टेकनोलोजी फैक्ट्स के एक नए एपिसोड में आपका स्वागत है मेरे चैनल का सबसे फेवरेट एपिसोड और सेग्मेंट जहांपर हम बात करते हैं टेकनोलोजी क एक दिन में ओसतन भेजे गए और 269 बिलियन पूरे 2017 में इमेल भेजे गए और ये बहुत बड़ा माउंट होता है इतने सारे मेल ओसतन देखा जाए तो दुनिया भर में ओफिस में काम करने वाला एक व्यक्ति दिन में 121 इमेल रिसीव करता है जिसमें से ज्यादतर स्पै लावनाएं बहुत ज्यादा होती है अभी हम इस्तेमाल करते है चोटी चोटी इसी पunta होती होती है मोटी उसमें बहुत ज्यादा डाटा गेफ़ार कर सकते हैं है गया था, Microsoft का पुराना नाम था, Micro-soft, जिसको 1981 में उस Dash को हटा दिया गया, अब यह हो गया Microsoft, तो पहले Microsoft था, अब हो गया Microsoft, मैं आपको पता दू, 2006 में Microsoft ने एक offer रखा था, YouTube को खरीदने का, और उसकी value लगाई थी, 500 million dollar, और यह deal set नहीं हो पाई, और Microsoft YouTube को नहीं खरीद पाया, 2006 में आपने 3D printing का नाम तो सुना ही होगा आपको ये लगता होगा कि ये एक नई technology है जबकि मैं आपको बताओं कि 3D printing technology 30 साल पुरानी है 3 decades years old technology लेकिन ये अभी इतनी ज़्यादा popular की हुई इसका जो patent था वो हाल फिलाल में अगर 30 साल के हिसाब से देखा जाए तो अभी एक्सपायर हुआ है जिसकी मदद से क्या हुआ कि ये लोगों तक पहुँच पाई आपको मैं बता दूँ किसी भी technology का अगर patent होता है तो वो उसकी ही होती है वही उस चीज को develop कर सकता है आगे बना सकता है तो 3D printing की जो technology थी वो किसी एक ऐसे इंसान के साथ रही होगी या किसी company के पास रही होगी जिसने इसके आगे बढ़ा है नहीं और सभी लोगों के लिए इसको इसको इस्तिमाल नहीं किया लेकिन जब ये technology का patent expire हो गया तब ये logo तक पहुँच गई और ये technology अभी हमारे सामने आई है जो कि 30 साल पहले बन गई थी दुनिया की सबसे बड़ी hard disk अभी 60TB की है और ये एक SSD है मतलब solid state drive 60TB क्या आपको पता है कि YouTube पे अभी सबसे ज़्यादा देखे जाने वाली वीडियो का नाम है Lewis Fonsi Das Pascito featuring Daddy Yankee That's Pascito song के बारे में आपने सुनाई होगा अभी इसके views हैं 4.7 billion और ये अभी YouTube पर सबसे ज़्यादा देखे जाने वाली वीडियो है क्या आपको इंटरनेट की उमर पता है दिन के हिसाब से देखा जाए तो 10,000 दिन पुराना हो चुका है इंटरनेट हमारी technology बहुत आगे बढ़ चुकी है और क्या आपको पता है ऐसी technology निकल चुकी है जो कि किसी व्यक्ति को अगर heart attack आने वाला है तो 4 गंटे पहले वो बता सकती है कि इस व्यक्ति को heart attack आने वाला है और इस technology या इस machine की accuracy 80% है और यह बहुत ज्यादा होती है scientist और जो लोग भी इस technology पर काम कर रहे हैं वो आप दूसरी बीमारी पर भी इसका प्रयोग करके देख रहे हैं जैसे डेंगो फीवर और Ebola तो पहले ही पता लगा जा सकता है किसी को अगर डेंगो फीवर होने वाला या कुछ भी होने वाला Google का Deep Mind Artificial Intelligence इसके बारे में आपने नहीं सुना होगा इसको 5000 घंटे का entertainment और TV सीरीज का content दिखाया गया या इसके अंदर feed किया गया और इसके बाद ये result सामने आया है कि ये Artificial Intelligence एक professional lip reader से ज्यादा अच्छे तरीके से lip read कर सकती है किसी भी इनसान के अगर कोई इसको कुछ बोल गूगल की ये पता लगा लेगी कि वो इनसान क्या बोल रहा है एक professional lip reader से 34% ज्यादा accurate जैसा कि आप जानते हैं Artificial Intelligence का जमाना आ चुका है बॉट का जमाना आ चुका है आपको ये बात जानकर हिरानी होगी कि 2030 अगर इंटरनेट पर सबसे बड़ी company कोई होने वाली है तो वो education based company होगी जहांपर bots और artificial intelligence का इस्तमाल करके किसी एक individual के लिए perfect lessons और lectures तयार किये जाएंगे जैसा कि हम जानते हैं कि एक class में या हमारी पूरी दुनिया में हर इंसान अलग होता है और उसके सीखने की समझने की जो शमता होती है वो दूसरों से सबसे अलग-अलग होती है को तो वो व्यक्ति बहुत अच्छे से पढ़ सकता है और ये जो industry education की होने वाली है वो कुछ इस तरीके के से ही होने वाली है bots को ऐसे design किया जाएगा कि वो उस बच्चे को उस ही के हिसाब से पढ़ाए किसी बच्चे को देख कर ज्यादा याद होता है सुनकर तो उस हिसाब स उसकी पढ़ाई design की जाए और ये जो industry है उस सबसे बड़ी industry internet पर 2030 तक हो सकती है आशा करता हूँ आपको technology की effects पसंद आए कुछ futuristic fact भी मैंने ही आपर include कर दिये ताकि आपको पता है कि आने वाले future में technology के साथ क्या क्या हो सकता है अगर आपको ये video अच्छी लगी तो इसे like करें अपने दोस्तें के साथ share करें और मैं मिल तो हूँ आपसे एगली वीडियो में thank you so much and good bye करेंट की तो हूँ आपसे नहीं वाले आपसे लू अभो राषा ये अप़ से एक कान